लो दोस्तों, Open4Learn चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम मणिपुर राज्य और इसके इतिहास के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मणिपुर राज्य का इतिहास और जानकारी। भारत एक बहुत ही बड़ा देश है और इस बड़े देश की आबादी भी काफी है। पूरे एशिया में भारत की एक अलग पहचान है। एशिया में जितने बड़े देश हैं उनमें भारत का स्थान काफी ऊपर है। इस विविधतापूर्ण देश में घूमने के लिए, पर्यटन के लिए अनगिनत जगह है। देश काफी बड़ा होने के कारण इसे अलग अलग हिस्सों में दर्शाया जाता है। देश के उत्तरी हिस्से में कई राज्य आते हैं और यहाँ पर लोग ज्यादातर हिंदी में बात करते हुए दिखाई देते हैं। वहीं दूसरी और दक्षिण भारत उत्तर भारत से बिल्कुल अलग है। उनकी संस्कृति, भाषा, कला उत्तर भारत से भिन्न है। भारत का पूर्व हिस्सा काफी महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि इस हिस्से में अन्य देशों की सीमा लगी है। साथ ही इस प्रदेश के बहुत ही छोटे छोटे राज्य हैं जो कि केवल इसी प्रदेश में देखने को मिलते हैं, क्योंकि देश के सभी हिस्सों में सभी राज्य बड़े बड़े हैं। इसी पूर्व हिस्से में स्थित एक छोटा सा लेकिन सबसे खास राज्य भी है जिसका नाम मणिपुर है। इस राज्य को भारत का स्विट्जरलैंड भी कहते हैं। आज हम आपको इसी राज्य की जानकारी देने वाले हैं। इस राज्य की भाषा, कला, संस्कृति, लोग अन्य राज्यों से बिल्कुल अलग है। मणिपुर राज्य से जुड़ी बुनियादी जानकारी। राज्य का नाम मणिपुर। मणिपुर की राजधानी इम्फाल। राज्य के अंतर्गत आने वाले कुल जिलों की संख्या। राज्य निर्मिति का वर्ष 21 जनवरी 1972। कुल क्षेत्रफल 22,327 वर्ग किलोमीटर। क्षेत्रफल अनुसार राज्य का देश में स्थान तेईसवां। प्रमुख जानवर सुंगई। राज्य का प्रमुख पक्षी मादा तीतर पक्षी। राज्य का प्रमुख पेड़ वृक्ष फोएबे हेनेसियाना वृक्ष बोनसम। प्रमुख पुष्प फूल शिरुई लिली पुष्प। राज्य की प्रमुख भाषाएं मैतेई, अंग्रेजी। प्रमुख फल पाइनएप्पल, अनानास। राज्य का प्रमुख खेल पोलो। वित्तीय और राज्यों के निहाय मणिपुर की कोड संख्या चौदह। राज्य का प्रमुख नृत्य प्रकार रासलीला। मणिपुर राज्य की जानकारी हिस्ट्री information. Manipur एक तरह से इस धरती का स्वर्ग ही दिखता है। कुछ लोग मणिपुर को सोने की नगरी भी कहते हैं। प्राकृतिक रूप से मणिपुर बहुत ही सुंदर दिखता है। संगाई जाति का हिरण केवल मणिपुर में ही पाया जाता है और सिरोए लिली के फूल भी केवल मणिपुर के सिरोए पहाड़ी में देखने को मिलते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मणिपुर को ज्वेल ऑफ इंडिया कहा था। मणिपुर की उत्तर दिशा में नागालैंड, दक्षिण में मिजोरम, पूर्व में म्यांमार और इसके पश्चिम में आसाम का जिला कैचर स्थित है।
मणिपुर जैसे छोटे से राज्य में केवल 16 जिले स्थित है। मणिपुर राज्य का इतिहास, हिस्ट्री ऑफ मणिपुर के मिति राजा का इतिहास पुयास में देखने को मिलता है। कुछ लोग पुयास को पुवारिस भी कहते हैं। इसमें मिति लिपि में निंगथौ कंगबलोन, चिथारोल कुंबाबा, निंगथौरोल लंबुबा, पोरेटन खूनथोकपा, पंथोईबी खोंगकुल की जानकारी दी गई है। इस पूरी जानकारी को मिति राजा महाराजा और उनके समय के विद्वान लोगों ने लिखा है। पहाड़ी में रहने वाले लोगों की उनकी खुद की लोक कथाएं और कहानियां होती है। अलग अलग समय में मणिपुर को अलग अलग नाम से पहचाना जाता था, जैसे कि तिल्ली कोकतोंग, पोरी लाम, सन्ना लीपक, मित्रबक और अभी मणिपुर। इसकी राजधानी का नाम कंगला इम्फाल था। आज मणिपुर की राजधानी को इम्फाल कहते हैं। इस राज्य के लोगों को कई तरह के नाम से बुलाया जाता है, जैसे कि मिति, पीरी मिति, मैती और मिति। 3500 सालों तक जीन राजा महाराजा ने इस राज्य में शासन किया। उन सभी की जानकारी पुवारिस, निंगथौ, कंगबलोन, निंगथौरोल, लंबुबा, चिथारोल, कुंबाबा, पीरीटन ने लिखकर रखा है। सन 1955 तक इस राज्य पर 108 से भी ज्यादा राजा महाराजा ने शासन किया था। निंगथौ कंगबा मणिपुर के सबसे पहले राजा थे। ईसा पूर्व एक एक दो नौ ईसा पूर्व चवालीस तक जब देश में किसी राजा का शासन नहीं था, उस वक्त सभी तरफ उथल पुथल मची हुई थी। सन एक हजार आठ सौ इक्यानवे में खोंगजोम में एंग्लो manipuri युद्ध में मिति राजा बुरी तरह से हार गए। उस समय इतिहास में पहली बार मणिपुर गुलाम बन चुका था। 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में मणिपुर को आज़ादी मिल तो गई, लेकिन यह खुशी लंबे समय तक टिक नहीं सकी, क्योंकि 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को मणिपुर को भारत में एक राज्य के तौर पर शामिल कर लिया गया। मणिपुर राज्य का सामाजिक जीवन तथा संस्कृति और परंपरा, social life, culture and tradition of पूर्वोत्तर भारतीय राज्य मणिपुर को प्राकृतिक सुंदरता का अनुपम उपहार मिला हुआ है, जहां पर सामाजिक जीवन पर अधिकतर पहाड़ी प्रदेश और पड़ोसी देश नेपाल, तिब्बत का कुछ प्रभाव दिखाई देता है। यहाँ मौजूद प्रमुख धर्म हिंदू होने के कारण अधिकतर इसी धर्म से जुड़ी मान्यताओं का पालन राज्य में होता है, जिसके अंतर्गत कई सुंदर हिंदू मंदिर यहाँ मौजूद है। हिंदू धर्म के बाद ईसाई को मानने वाले लोगों का क्रम लगता है, जिसके साथ में मुस्लिम की संख्या लगभग आठ प्रतिशत होने के कारण तीनों धर्म का मिला जुला असर सामाजिक जीवन में दिखाई देता है। कुल मिलाकर इन सभी धर्मों से जुड़े त्योहार, अन्य कार्यक्रम साल भर राज्य में संपन्न होते हैं। यहाँ लगभग तीस प्रकार की जनजातियों का निवास है। इस वजह से उनकी स्वतंत्र धार्मिक, सांस्कृतिक मान्यताएं होने से उनसे जीवन पद्धति में भिन्न बदलाव देखने को मिलते हैं। सामान्यतः manipuri लोग धार्मिक और सरल स्वभाव के होते हैं, जिनको संगीत और नृत्य आदि में अत्यंत रुचि होती है। मैतेई और अंग्रेजी भाषा को राज्य में प्रमुख स्थान दिया हुआ है, जिसके अंतर्गत यहाँ के सभी प्रमुख कार्य पूरे किए जाते हैं। साथ में आम बोलीचाली में भी इन भाषाओं का इस्तेमाल किया जाता है।
इस राज्य में कला और संस्कृति में किसी भी तरह की कमी नहीं और यह राज्य सभी तरफ से नीली पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इस राज्य के हर इंसान को कला और संस्कृति से काफी लगाव है और यहाँ पर एक भी ऐसी लड़की नहीं मिलेगी जिसे गाना नहीं आता और नाचना नहीं आता। इन लोगों के सुंदर हैंडलूम और हस्तशिल्प देख के पता चलता है कि इनकी कला कितनी समृद्ध है। यहाँ के लोग अंधविश्वासी है, लेकिन इनके धर्म और प्रथाओं में जो विश्वास है वह काफी विश्वसनीय है। सभी धर्म और जाति के लोग कई शतकों इस राज्य में शांति से रहते हैं। मिति जनजाति के लोग यहाँ पर बड़ी संख्या में पाए जाते हैं और वे सभी घाटी में रहना पसंद करते हैं। साथ ही नागा, कुकी, मिजो जनजाति के लोग पहाड़ी में रहना पसंद करते हैं। मणिपुर राज्य के जिलों की सूची, डिस्ट्रिक्ट्स लिस्ट ऑफ। यहाँ हम नजर डालेंगे मणिपुर राज्य के सभी प्रमुख जिलों पर, जिनका ब्यौरा इस प्रकार से है। बिष्णुपुर, पूर्वी इम्फाल, थौबल, सेनापति, पश्चिमी इम्फाल, चंदेल, उखरुल, तमेंगलोंग, चुरचंदपुर, कांगपोकपी, जिरीबाम, काकचिंग, कमजोंग, टेंगनोपाल, फेरजौल, नोने। मणिपुर राज्य की प्रमुख भाषाएं, स्टेट लैंग्वेजेस। पूर्वोत्तर भारतीय राज्य मणिपुर में मैतेई और अंग्रेजी ऐसे दो भाषाओं को आधिकारिक भाषा के रूप स्वीकृत किया गया है। इसके अलावा कुकी चीन भाषा समूहों के अधिकतर भाषाओं का यहाँ पर आम बोलीचाली में प्रयोग किया जाता है, जिसमें ठाडो भाषा प्रमुख है। अन्य भाषाओं में नागा भाषाएं उपयोग की जाती है, जिसमें रोंगमेई, पोला, तांगखुल, माओ इत्यादि भाषाएं शामिल होती है। राज्य के कुछ हिस्सों में बंगाली और नेपाली भाषा का भी इस्तेमाल किया जाता है। मणिपुर राज्य के प्रमुख धर्म, रिलीजन्स ऑफ स्टेट। भारत के अन्य राज्यों की तुलना में मणिपुर राज्य की धार्मिक पहचान काफी ज्यादा अमन और सौहार्दपूर्ण धार्मिकता वाले माहौल के तौर पर होती है। इस राज्य का प्रमुख धर्म हिंदू होता है, जिसके अंतर्गत राज्य की सबसे बड़ी जनसंख्या रहती है। वहीं ईसाई धर्म के लोगों की संख्या भी यहाँ अच्छी खासी मौजूद है। इस्लाम धर्म को मानने वालों की जनसंख्या राज्य की तीसरी बड़ी धार्मिक जनसंख्या है। वही राज्य अंतर्गत आपको विभिन्न जनजातियां भी देखने को मिलेगी, जिनकी संख्या लगभग तीस के करीब है। इनकी अपनी स्वतंत्र धार्मिक मान्यताएं होती है। मणिपुर राज्य की प्रमुख जनजातियां, ट्राइब्स। इस राज्य में लगभग तीस जनजातीय समुदायों का निवास है, जिसमें कुछ manipuri आदिवासी समुदाय है तो अन्य कुछ नागा जनजातीय समुदाय होते हैं। यहाँ के प्रमुख जनजातीय समूहों में अनल, गंगटे, चोटे, अंगामी, चिरू, कबुई, हमार, कोईरांग, कैराव, आईमोल, माओ, लामलंग, मोनसांग, मोयोन, पैट, पुरुम, तांगखुल, थाडो, वैफा, मारिंग, रालते, सेमा, सिमटे, सबटे इत्यादि शामिल होते हैं।
मणिपुर राज्य के लोगों का प्रमुख भोजन staple food of state peoples. यहाँ आप जानेंगे मणिपुर राज्य में प्रमुख पसंदीदा तौर पर खाए जाने वाले व्यंजनों की जानकारी जिनमें प्रमुखता से शामिल है चामथोंग कांगशोई, मोरोक मेटपा, एरोम्बा, पाकनाम, सिंगजु, नगा अतोबा थोंगबा, चा खाओ खीर, beetroot and paneer salad, grated carrot salad, black bean and corn salad, quinoa lentil salad, olive, nuts, tofu, दही। मणिपुर राज्य के अंतर्गत आने वाले पर्यटन स्थल टूरिस्ट प्लेसेस। यहाँ आप जान पाएंगे मणिपुर राज्य के सभी प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों के बारे में जिनका ब्यौरा नीचे दिया हुआ है, जिसमें शामिल है Kangla fort, Shirui Kashong, Singda dam, Sadu Chiru waterfall, Sendra park, Khoupum waterfall, Imphal peace museum, Thangjing hill, Baruni hill, Kakching garden, Mowa caves, Mount Iso, Karang island, pine wood garden, Phayeng Chekpa He U park, Barak waterfall, Tharong caves, Santai natural park, war cemetery, Manipur zoological garden. Manipur राज्य का संगीत और नृत्य प्रकार dance and music of Manipur राज्य के लोग नृत्य कला और संगीत के काफी ज्यादा शौकीन होते हैं, जिसमें विभिन्न नृत्य प्रकारों के दर्शन यहाँ है। इनमें से प्रमुख नृत्य प्रकारों में खंबा थोईबी नृत्य, माइबी नृत्य, पुंग चोलोम, नुपापाला, रासलीला आदि शामिल होते हैं। रासलीला नृत्य जिसमें कृष्ण राधा के साथ अन्य गोपियां भी होती है, ठीक उसी प्रकार से गोपियां और कृष्ण का श्रृंगार कर ये नृत्य किया जाता है, जिसे राज्य का प्रमुख नृत्य माना जाता है। राज्य के मुख्य संगीत प्रकार में प्रेम गीत, लोकगीत, धार्मिक गीत, शास्त्रीय एवं पारंपरिक गीत शामिल होते हैं। वही जनजातीय समूहों द्वारा उनके मान्यता और परंपराओं के अनुसार गीत संगीत गाया और सुना जाता है। मणिपुर राज्य के प्रमुख महोत्सव मेन फेस्टिवल्स ऑफ स्टेट। यहाँ आप जानेंगे मणिपुर राज्य के सभी प्रमुख त्योहारों के बारे में जिनकी सूची निम्नलिखित तौर पर दी हुई है। इनमें शामिल सांस्कृतिक, धार्मिक और राष्ट्रीय त्योहार इस प्रकार से है, जैसे कि Kut festival, Yaosang, Christmas, Cheiraoba, Ramzan, Kang महोत्सव, Lai Haraoba, Manipur Sangai festival, Chumpha festival, Lui Ngaini. Manipur राज्य में बहने वाली प्रमुख नदियां रिवर्स इन स्टेट। इरिल नदी, manipuri नदी, खुगा नदी, इम्फाल नदी, तुईवई नदी, नाम्बुल नदी, जीरी नदी, बराक नदी, टुईथा नदी। मणिपुर राज्य के प्रमुख शिक्षा संस्थान यूनिवर्सिटी, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस यूनिवर्सिटी। यहाँ संक्षेप में नजर डालेंगे मणिपुर राज्य के अंतर्गत आने वाले प्रमुख शिक्षा संस्थानों पर जिनका सूचीगत ब्यौरा नीचे दिया हुआ है, जिसमें शामिल है।
Manipur technical university, Sangai अंतर्राष्ट्रीय university, Manipur university, national institute technology, Presidency college, Grace Bible college, national sports university, central agricultural university, standard college, Veer Tikendrajit university. Manipur के पवित्र धार्मिक स्थल होली रिलीजियस प्लेसेस, लियांगथांग लैरेम्बी मंदिर, समाही कियोंग मंदिर, Saint Joseph cathedral church, Ibudhou Thangjing मंदिर, जामा मस्जिद। मणिपुर के विषय में अधिकतर बार पूछे जाने वाले सवाल gkquiz on state. मणिपुर राज्य के अंतर्गत कुल कितने जिले मौजूद हैं?
How many districts are there in Manipur state?
जवाब सोलह। कुल कितनी जनजातियों का मणिपुर राज्य में अधिवास है? Total number of tribes in state. जवाब लगभग तीस जनजातीय विशेष का मणिपुर राज्य में अधिवास है। मणिपुर राज्य के इतिहास से जुड़ी जानकारी हमें कौन से किताबों से प्राप्त होती है? जवाब history of Manipur pre colonial period, Manipur past and present, the heritage and ordeals of a civilization, the mothers of Manipur, twelve women who made history, on history and historiography of Manipur, the Meiteis, social history of Manipur, the Kukis of North East India, politics and culture इत्यादि। मणिपुर राज्य में कौन सा जिला प्राकृतिक दृष्टि से अत्यंत खूबसूरत है?
Most beautiful district of Manipur state?
जवाब सेनापति जिला। पर्यटन हेतु मणिपुर राज्य में घूमने जाने के लिए सबसे उत्तम समय कौन सा होता है? Best time to visit state. जवाब जून माह से लेकर फरवरी माह तक का समय मणिपुर राज्य में पर्यटन हेतु अत्यंत सुहावना माना जाता है, जिसमें प्राकृतिक सुंदरता के विलोभनीय दर्शन आपको यहाँ मिल जाते हैं। मणिपुर राज्य देश दुनिया में प्रसिद्ध क्यों है?
Why Manipur is so famous?
जवाब पूर्वोत्तर भारतीय राज्य मणिपुर को अनेक प्राकृतिक सुंदरतापूर्ण स्थल मौजूद है, जिसके कारण इसका उल्लेख लैंड ऑफ जेवेल्स ऐसे किया जाता है, जहां साल भर देश विदेशों से पर्यटन यात्री घूमने हेतु आते हैं। इसके अलावा इस राज्य के व्यक्ति काफी ज्यादा सरल स्वभाव के और धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, इस वजह से यहाँ अमन और शांतिपूर्ण सामाजिक माहौल देखने को मिलता है। राज्य का प्रमुख नृत्य रास लीला होता है, जिसमें प्रस्तुत की जाने वाली नृत्य कला, आभूषण पद्धति, साज श्रृंगार और वस्त्र परंपरा अद्भुत होती है, जो कि सबका ध्यान आकर्षित करती है। प्रचुर मात्रा में नैसर्गिक संसाधन, वन्य संपदा, जलस्रोत इत्यादि वजहों से इस राज्य को प्रसिद्धि हासिल हुई है। मणिपुर राज्य में कुल कितने हवाई अड्डे मौजूद हैं? उपलब्ध हवाई अड्डे का नाम बताएं।
Total number of airports in Manipur, name of airport in Manipur state?
जवाब मणिपुर राज्य में केवल एक हवाई अड्डा मौजूद है, जिसका नाम इम्फाल अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है। कुल कितनी नदियां मणिपुर राज्य में मौजूद है?
Total number of rivers in Manipur state?
जवाब नौ। मणिपुर राज्य की राजधानी क्या है?
Capital of Manipur state?
जवाब इम्फाल। कुल कितने वन्यजीव अभयारण्य मणिपुर राज्य में मौजूद है? इनके नाम बताएं।
Wildlife sanctuaries in Manipur State? Their names?
जवाब कुल दो वन्यजीव अभयारण्य मणिपुर राज्य में मौजूद है, जो कि इस प्रकार से है। एक खोंगजिंगम्बाचिंग, दो यांगोपोकपी लोकचाओ। चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। इसी प्रकार की एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।